नमस्कार एंड welcome back. मैं मुकेश भाकर और हम पढ़ रहे थे अवकलन। तो लास्ट क्लास में हमने पढ़ा था अवकलन, जिसमें पार्शियल अवकलन था, उसके दो तीन पार्ट कर लिए थे और उसमें हमने आयलर प्रमेय के बारे में पढ़ा। आज हम अध्ययन करेंगे उस आयलर प्रमेय के जस्ट बाद में जो आएगा अस्पष्ट फलनों के लिए द्वितीय अवकलज। तो देखो इसमें क्या होता है कि आपके जैसे कोई फलन दिया गया है एफ, उसका जब x के सापेक्ष अवकलन किया जाता है तो उसको p मान लिया जाता है, ठीक है। और जब इस f का किसी फलन y के सापेक्ष किया जाता है तो उसको q मान लिया जाता है, और जब इसका पुनः अवकलन किया जाता है तो del f upon del x square equal to मान लिया जाता है r, and del square f upon del x और डेल वाई होता है ना, जब इस फलन का एक बार अवकलन कर दिया फिर दूसरी बार जब y के सापेक्ष अवकलन किया जाता है तो इसको मानते हैं s। फिर del square f upon del y square equal to ये होता है आपके, जैसे कि इसमें आर एस और ये हो गया टी। तो अब इसका सूत्र बनता है del square y upon d x square equal to minus में, ये किसका है, अस्पष्ट फलनों के लिए द्वितीय अवकलज का, q square r minus two P Q S plus P square T upon Y की घात तीन, ठीक है। तो अब देखो इस क्वेश्चन को कैसे हल करते हैं। जैसे कि हमारे पास में ये क्वेश्चन दिया हुआ है, तो इस क्वेश्चन क्या करना है, सबसे पहले है d square y upon d x square चाहिए, तो d square y upon d x square चाहिए तो उसके लिए हमें उस सूत्र के सारे व्यंजक प्राप्त करने होंगे। और सारे व्यंजक कैसे प्राप्त करेंगे, सारे व्यंजक प्राप्त करने के लिए प्रत्येक जो दिया गया फलन है उसको पहले फलन मानना पड़ेगा। तो फलन कैसे मानेंगे, f x y equal to मैंने मान लिया x cube plus y cube minus three a x square, ठीक है। तो पहले इसका अवकलन करना है एक्स के सापेक्ष, एस एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो मैं क्या लिखूंगा इसको, ये हो गया थ्री एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा माइनस में सिक्स ए एक्स। कैसे हो भाई, एक्स का होता है ये थ्री एक्स स्क्वायर और वाई है वो अचर मान लिया जाता है, अचर मान लेने से उसका अवकलन क्या हो जाएगा शून्य, और ये हो गया सिक्स ए एक्स। क्लियर है इतना। उसके बाद में हम करते हैं y के सापेक्ष, तो del f upon del y के सापेक्ष क्या, तो y के सापेक्ष यहां से हो जाएगा थ्री वाई स्क्वायर। फिर del square f upon del x square करेंगे तो इसका कितना हो जाएगा six x minus six a, ठीक है। अब जब हम, अब ये जो है वो किसके सापेक्ष बराबर है पी के, और ये वाला क्यू के, और ये क्या हो जाएगा आर। अब चाहिए क्या एस, तो एस बराबर मैंने क्या बताया था आपको d square y upon D del x del y. तो अब ये रहा x का पद, अब इसका क्या करना है, y के सापेक्ष अवकलन करना है। तो जब इसके पद जो दिए गए हैं वो x में दिए गए हैं, तो ऑलरेडी y के सापेक्ष अवकलन करते ही जो दिए गए फलन है, मान है, वो ज़ीरो हो जाएँगे। तो इसका अवकलन कितना हो गया, ज़ीरो। तो उसके बाद में है t, t कौन सा है, d square f upon del square f upon del y square. तो अब इसका अवकलन कहाँ है भाई, वाई ये रहा एफ का वाई के सापेक्ष करना है, ये रहा यहाँ पे, तो इसको लिखूँगा मैं सिक्स वाई। क्लियर है इतना। उसके बाद में d square y upon d x square, ये सूत्र होता है माइनस का q square r minus two p q s plus p square t upon q की घात तीन, यही सूत्र था, हमने यही पढ़ाया था अभी। तो अब देखो क्यू स्क्वायर है, क्यू स्क्वायर वाला कौन सा है, वो वाला, तो थ्री वाई स्क्वायर का स्क्वायर डॉट आर कहाँ है, ये रहा यहाँ पे six x minus six a, इससे पहले यहाँ पे माइनस लगाना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप माइनस भूल जाओ कि हमें सारे पहले मान रखने लग जाएँ और उसके बाद में माइनस गायब हो जाए, तो कभी आंसर नहीं आएँगे ना। तो थ्री वाई स्क्वायर का whole square कोष्टक six x minus six a minus two into p का मान क्या है, ये रहा three x square minus six a x dot q का मान है थ्री वाई स्क्वायर डॉट ये हो गया इसका मान जीरो प्लस पी स्क्वायर। अब पी स्क्वायर कौन सा है, ये वाला, तो इसका क्या लिखूँगा मैं, three x square minus six a x का होल स्क्वायर लिख दिया डॉट। अब है टी, टी कहाँ है भाई, ये रहा यहाँ पे सिक्स वाई अपॉन ये हो जाएगा थ्री वाई स्क्वायर का घात तीन, ठीक है। अब, अब देखो एक तो इसका मान तो हो जाएगा जीरो, यहाँ से इनमें से कॉमन आ जाएगा आपके नौ इंटू छह यानी कि चौवन, चौवन कॉमन आ जाएँगे और नीचे हो जाएगा सत्ताईस, तो सत्ताईस से ये कट गया दो बार, तो मैं क्या लिखूँगा इसको टू कोष्टक वाई की पावर फोर कोष्टक एक्स माइनस ए और ये हो गया जीरो प्लस यहाँ पे बच जाएगा x square minus two a x का whole square dot y upon y की पावर सिक्स, बच गया ये इतना। अरे समझ गए नहीं ये, ये मैंने डायरेक्ट लिखा है, लेकिन आप लोग यदि चाहो तो इसको हल करके भी लिख सकते हो और लिख देना ठीक रहेगा।
अब उससे क्या होगा कि देखो इनको अंदर गुणा करा लेना, गुणा कराने के बाद में इसको एक बार हल कर लिया और फिर इसको वापस से कोष्टक के अंदर लिख देने पर x square minus two a x का होल स्क्वायर डॉट वाई प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ से हम वाई कॉमन ले लेंगे तो वाई कॉमन लेंगे तो वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या बच गया, वाई की घात तीन कोष्टक x minus a plus x square minus two a x का होल स्क्वायर अपॉन वाई की पावर फाइव। अरे यहाँ से y कॉमन लिया, दोनों में y y है तो एक y को कॉमन ले लिया तो यहाँ पे बच गया y की घात तीन कोष्टक x minus a plus x square minus two a x का होल स्क्वायर। अब है यहाँ से जो उपरोक्त समीकरण दी गई थी, उपरोक्त समीकरण से समीकरण से y क्यूब का मान निकालने पर y क्यूब का मान क्या निकलेगा, क्या समीकरण थी, x square plus y cube minus क्या था आगे, three a square, three a x square ने three a x square equal to zero. तो यहाँ से वाई क्यूब का मान क्या निकल जाएगा, three a x square minus x की घात तीन। ठीक है, तो अब इस समीकरण का यहाँ पे मान रख देते हैं, यहाँ पे मान रखेंगे तो माइनस का टू और ये हो गया three a x square minus x की घात तीन कोष्टक, ये हो जाएगा x minus a plus x square minus two a x का होल स्क्वायर अपॉन ये बच जाएगा यहाँ पे वाई की पावर फाइव। ठीक है, तो इनको हल कर लेना, इनको हल करने पर यहाँ पे देखो इनको गुना करेंगे तो ये हो जाएगा three a square x square minus ये हो जाएगा आपके थ्री सॉरी एक्स की पावर फोर माइनस में प्राप्त हो जाएगा ये, और इधर से देखो प्लस में प्राप्त हो जाएगा तो प्लस से प्लस कट जाएगा, और यहाँ पे आ जाएगा माइनस के three a square x square और यहाँ पे हो जाएंगे फोर, तो टोटली कुल मिला के यहाँ से प्राप्त हो जाएगा हमें a square x square upon y की पावर फाइव। अब इसको समीकरण में आप मान रख देना, मैं इसको हल नहीं करके डायरेक्ट इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि हमें क्वेश्चन और भी कराने हैं और टाइम है हमारे पास में कम, इसलिए आप लोग है इसको हल कर लेना। अरे गुणा भाग जोड़ बाकी गुणा भाग तो आते हैं आपको, अब ऐसे थोड़ी मैं आपको फर्स्ट ईयर में ऐसे बताऊंगा कि बेटा एक्स को एक्स से गुणा करते हैं तो एक्स की घात तीन होता है, फिर एक्स को इससे एक्स की क्यूब से गुणा करते हैं तो एक्स की घात चार हो जाता है, फिर एक को इससे गुणा कराऊंगा और फिर जोड़ूंगा और फिर ऐसे काटूंगा। तो डायरेक्टली मैं शॉर्टकट में बता रहा हूं, इसलिए आप समझ जाना, क्योंकि हमने जो पहले वाले क्वेश्चन किए थे उनमें मैंने आपको एक एक चीज बताई थी, देख लेना भले आप, जिसमें मैं ऐसे लिख रहा हूं कि एक्स का स्क्वायर तो क्वेश्चन एक ही हो रहा है, आपने देखा होगा पहले की वीडियोस। तो अब देखो यहां से प्राप्त हो जाएगा माइनस का two a square x square upon y की घात पांच। तो ऊपर देखो हमारे पास में क्या है, ये वाला है two a square x square upon y की पावर फाइव। तो यहाँ पे क्या था समीकरण? D square y upon d x square plus two a square x square upon y की power five equal to zero था। अब है यहाँ से हमने क्या प्राप्त किया? D square y upon d x square तो यहाँ पे मान रख दूँ मैं, यहाँ पे मान रखूँगा तो क्या आ जाएगा? Two a square x square upon y की power five plus two a square x square upon y की power five equal to zero. तो इससे ये सिद्ध हो गया। तो इसमें आप ये भी लिख सकते हो हैंस प्रूव्ड कि हमारे पास में जो मान लिया था हमने वो सिद्ध हो गया और इस तरह से आपको क्वेश्चन हल करने हैं। ठीक है, उसके बाद में हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो जैसे ये क्वेश्चन है अब, तो अब इस क्वेश्चन में क्या करना है कि प्रदर्शित कीजिए कि प्रतिस्थापन x बराबर वन अपॉन जेड से निम्न समीकरण का रूप अपरिवर्तित रहता है। तो सबसे पहले हमें इसका अवकलन करना होगा। अवकलन x बराबर दिया हुआ है वन अपॉन जेड, तो वन अपॉन एक्स बराबर है वन अपॉन जेड, तो x का z के सापेक्ष d x upon d z equal to minus one upon z square अवकलन हो जाएगा। हो गया। इसको मैं क्या लिखूँगा, d z upon d x equal to ये माइनस का जेड स्क्वायर प्राप्त हो जाएगा हमें। अब है यहाँ से अपने को करना है अवकलन, तो सबसे पहले dy by D x याद करना है। तो dy by D x का सूत्र क्या होता है, dy upon d z dot d z upon d x. सीधा मान रखा हुआ है, d z upon d x का मान रख दो तो क्या हो जाएगा, dy upon d z कोष्टक माइनस का जेड स्क्वायर, ये हमारे पास में dy by D x प्राप्त हो गया। ठीक है, अब जब हम दो बार अवकलन करते हैं तो दो बार अवकलन करने के लिए अपने को क्या करना है, यहां से लिखना है d square y upon d x square equal to d upon d x d y by d x. ठीक है, इसका x के सापेक्ष आपको अवकलन करना है, तो x के सापेक्ष अवकलन करने से क्या हो जाएगा, मैं इसको क्या लिखूंगा, पहले देखो एक, एक बात यहाँ पे ध्यान रखना कि ये जो अवकलन करते हैं तो यहाँ पे z dot d z upon d x लिखते हैं। इसका दो बार अवकलन का मतलब यही होता है कि इस पूरे को मैंने y मान लिया, इस पूरे को जब मैं y मानूंगा तो dy by D x फिर से हम अवकलन कर रहे हैं तो उससे ये डबल हो जाएगा, अवकलन भी डबल हो जाएगा, और मैं इसको क्या लिख सकता हूं, dy upon d z dot d z upon d x, वो लिखने पर हमारे पास में द्वितीय अवकलज प्राप्त हो जाएंगे। तो अब देखो यहाँ पे मैंने लिखा d upon D Z कोष्टक dy by D x है, उसका मान क्या है, माइनस का z square dot d y by d z, d z dot d z upon d x. ठीक है, अब dz upon D x है, उसकी जगह आप मान रख दो। dz upon D x है, उसकी जगह है माइनस का जेड स्क्वायर। तो सबसे पहले इनका पहले अवकलन कर दें। अवकलन करेंगे कैसे कि आप पहले इसको माइनस जेड स्क्वायर को रहने दिया, माइनस जेड स्क्वायर को छोड़ा तो इसका कितना हो जाएगा d square y upon d z square plus d y by d z को छोड़ा और इसका कितना हो जाएगा माइनस का टू जेड डॉट माइनस का जेड स्क्वायर। ठीक है भाई, इतना अरे इतना क्लियर हो गया ना। ये मैंने केवल इसका अंदर वाले का अवकलन किया है, जेड के सापेक्ष किया है और ये बाहर पड़ा है, और इसकी जगह मैंने वो ऊपर वाला माइनस का जेड स्क्वायर मान रख दिया। तो अब देखो ये रखेंगे तो आप ऐसा करो पहले इसको अंदर गुणा करा लो, गुणा कराएंगे तो ये हो जाएगा जेड की power four d square y upon d z square, ये हो जाएगा प्लस में two z cube dot d y by d z. ये हमारे पास में प्राप्त हो गया क्या, d square y upon d x square. ठीक है भाई, अरे हमने केवल अभी तक इसका द्वितीय अवकलज प्राप्त किया है two z cube dot d y by d z, इस तरह से ये हमने प्राप्त किया है। अब क्या करना है, इसको उस ऊपर वाले समीकरण में मान रखना है। कौन से वाले में, इसमें x square dot d square y upon, तो x square dot d square y upon d x square क्या है, जेड की power four dot d square y upon d x square, sorry d z square, z square plus two z cube dot d y by d z plus आगे क्या दिया हुआ है, आगे हमें दिया हुआ है x d y by d x, तो एक्स कोष्टक d y by d x कहाँ है, d y by d x ये रहा, माइनस का z square dot d y by d z, फिर आगे प्लस का y इक्वल टू जीरो। तो अब इसको देखो आगे कि एक्स स्क्वायर को अंदर गुणा कराएंगे, तो एक्स स्क्वायर को अंदर गुणा कराने से पहले हम यहाँ पे एक्स स्क्वायर का मान रखेंगे। एक्स स्क्वायर का मान कहां से आएगा, दिए गए क्वेश्चन से। ऊपर देखो सबसे ऊपर दिया हुआ है एक्स बराबर वन अपॉन जेड स्क्वायर, तो एक्स बराबर वन अपॉन जेड स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा वन अपॉन जेड का स्क्वायर। तो यहाँ पे मान रख दूंगा मैं वन अपॉन जेड का स्क्वायर, तो वन अपॉन जेड स्क्वायर कोष्टक ये हो जाएगा जेड की power four dot d square y upon d z square plus two z cube dot d y by d z plus one upon x की जगह मैं रखूंगा वन अपॉन जेड कोष्टक माइनस का z square dot d y by d x plus y equal to zero.
ठीक है, अब देखो इसको मैं अंदर गुणा कराऊंगा तो मैं क्या लिख सकता हूं इसको, z square dot d square y upon d z square plus यहां से ये बच गया two z dot d y by d z, ये हो जाएगा यहाँ पे जेड है तो माइनस का z d y by d z, d z है भाई यहाँ पे है ना, plus y equal to zero. तो ये हमारे पास में इक्वेशन प्राप्त होगी। अब देखो two z dot d y by d z minus z d y by d z, two में से वन गया तो कितना बच गया वन, तो z square dot d square y upon d z square plus z d y by d z plus y equal to zero, ये हमारे पास में इक्वेशन प्राप्त हो गई। तो अब है आप सारे क्वेश्चन है हमें इसी तरीके से करने हैं। तो इनसे रिलेटेड आपके एक जस्ट आगे क्वेश्चन दिया गया है जेड बराबर टेन एक्स कुछ ऐसा दिया हुआ है, तो उसमें भी सेम ही रूल लगाना है, सेम ही करना है, कुछ भी चेंजिंग नहीं है। तो दो प्रकार थे, दोनों प्रकार मैंने आपको बता दिए हैं, अच्छे से मिलाना है और जिस किसी क्वेश्चन में या फिर कोई डिफिकल्ट लगेगा क्वेश्चन तो मैं आपको फिर से बता दूंगा। तो ठीक है, आज के लिए इतना काफी है।